आपने हमें इस चैनल पे बहुत से गारी का इंजिन डिस्मेंटिल करते हुए देखा होगा बट अलग-अलग कंपानी की और अलग-अलग सिग्मेंट की तो आज हमारे पास होंडा CBR 150 का इंजिन पहली बार आया है फुल वर्क करने के लिए इस वीडियो में हम आपको DOHC इंजिन डिस्मेंटिल करने का प्रोसेस स्टेप बाइ स्टेप दिखाएंगे बट साथी साथ हम अभी डिसकस करेंगे इंजिन डिस्मेंटिल कब और क्या-क्या प्रॉब्लेम होने से कौन सा पार्ट ओपेन करना है तो लिक्विट कोल्ट इंजिन डिलेटेट वेरियस आदर्स जॉब क्या करना है और अगर आप कोई भी DOHC इंजिन डिस्मेंटिल कराते हो तो ये कैसे करना है और क्या-क्या पैरामिटर चेक करना है उसी के उपर फूल इंफॉर्मेशन के साथ ये वीडियो तो नॉक्स राइडर पे आप सभी का स्वागत है चले वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंज सबसे पहले इंजिन हेट ओपेन करते हैं बट इंजिन हेट ओपेनिंग कप और क्या-क्या प्रॉब्लेम होने से हिट करना है उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है तो नंबर वन अगर इंजिन पे हेट गास्केट लीकेज होता है नंबर टू भाल पाइन सिल डैमेज है क्योंकि वाइट स्मोग होगा नंबर त्ली हाई कांप्रेशन प्रेशर है क्योंकि हेट पे कारबोन है clean करना है नंबर फूर वाइट स्मोग और नॉइस के लिए सिलेंडर पिस्टन री-प्लेस्मेन करना होगा नंबर फॉल्क भाल बेंट सेटिंग या भालब री-प्लेस्मेन के लिए नमबर 6, Cylinder Piston Replacement करना होगा तब और नमबर 7, Valve Guide Noise के लिए नमबर 8, CamSub Replacement करने के लिए तो इस सब प्रोब्लिम के लिए Head को Dismantle करना है तो फ्रेंट्स सबसे पहले Engine Head ओपन करते हैं उसके लिए First Head Cover का 2-Piece 6mm Allen की Bulls को 6mm Allen की के हिर्फ से ओपन करें उसके बाद बोथ बोल्ट्स को हैंड से होल्ट करें और बाहर निकाले उसके बाद सिलिंडर Head Cover के उपर प्लास्टिक मालिट से थोड़ा थोड़ा प्रेस करें और Head Cover को बाहर निकाले Head Cover का Lover Cell को चेक करें अगर डेमेज है तो रिप्लेस करें Next, Cam Chin Guide को ओपन करें अगर Cam Chin Guide पे इस तरह मार्क है तो गाट को रिप्लेस्मेंट करना है आप Cam Chin Adjuster को ओपन करें उसके लिए फास्ट एफ फिलिप Head Skew को फिलिप Head Skew Diver के हिल्प से ओपन करें और इस Small Flat Head Skew Diver से Cam Chin Tensioner को पूल करें उसके बाद एज़स्टर का 2-Piece 8mm बोल्स को 8mm T-Spanner के हिल्प से ओपन करें उसके बाद Cam Chin Adjuster को बाहर निकालें उसके बाद इनलेट और इज़स्ट साइट कैम सब्ट को ओपन करें उसके लिए एज टोटल 8-Piece 10mm बोल्स को 10mm T-Spanner के हिल्प से ओपन करें और बोल्स को बाहर निकालें उसके बाद इनलेट साइट कैम सब्ट के उपर प्लास्टिक मालेट से थोड़ा थोड़ा प्रेस करें और कैम सब्ट को बाहर निकालें कैम लप चेक करें अगर कैम लप पे ज्यादा स्कोरिंग मार्क है तो चेंज करें नेक्स्ट एज़स साइट कैम सब्ट को बाहर निकालें और कैम सब्ट कंडिशन चेक करें नेक्स्ट बारी है सिलिंडर हेट को बाहर निकालने की तो उसके लिए फास्ट एट 2-Piece 10-MM बोल्ज को 10-MM टी-स्पैनर के हिल्प से लूस करें उसके बाद बोल्ज को बाहर निकालें नेक्स्ट एट 4-Piece 12-MM नट को 12-MM सोकेट के हिल्प से लूस करें और 4-Piece नट को बाहर निकालें आप प्लास्टिक मालेच से सिलेंडर हेट के साइट पे थोड़ा थोड़ा प्रेस करें। उसके बाद एक हैंड से कैमचेन को होल्ड करें और हेट को बाहर निखाने। सीलेंडर हेट बाहर करने के बाद हेट गसकेट कंडिशन चेक करें और भाल्फ फेस और भाल्फ बेंड है क्या चेक करना है भाल्फ गाइट एंड भाल्फ ओयल सेल भी चेक करना बहुत जरूरी है नेक्स्ट कोलेंड हाउस को ओपेन करते हैं उसके लिए हाउस माउंटिंग पे इंस्टल टू पीस क्लैम का फ्लैट हेट बोल्स को फ्लैट हेट स्क्यू डाइपर के हिल्प से थोड़ा चा लूज करें और कोलेंड हाउस को बाहर निकाले नेक्स्ट एज़स साइट केम चेन पेट को बाहर निकाले और चेक करें चेन पेट ज्यादा वर है तो रिप्लेस करें नेक्स्ट सिलेंडर ओपेन करते हैं बट सिलेंडर ओपेन कब और क्या-क्या प्रोब्लेम होने से सिलेंडर ओपेन करना है उसके बारे में पहले जान ल होता है, तब और अगर आप सिलेंडर पिस्टन और रिंग रिफ्लिस्मेंट करते हो, तो सिलेंडर ओपेंट करना होगा, नेक्स सिलेंडर ओपेंड करने के लिए, 1st, Plastic Dumola के हिelpe से सिलेंडर का साइड पे थोड़ा-थोड़ा प्रेस करें, और बोध हैंड से सीलेंडर को hold करे और साबधानी से बाहर निकाले उसके बाद small flat head skew diver के help से piston pin सर्ट्री ब्लोग को open करे उसके बाद piston pin को थोड़ा सा प्रेस करे और piston pin के साथ piston को बाहर निकाले सीलेंडर पीस्टन बाहर करने के बाद सीलेंडर condition चेक करे और पिस्तन के उपर स्कोरिंग मार्क है और रिंग कंडिशन चेक करना होगा चलिए आप मैगनेट साइट ओपन करते हैं बट मैगनेट साइट कब और क्या-का प्रॉब्लेम होने से ओपन करना है उसके बाड़े में पहले जान ले तो नमबर वन मैगनेट गस्केट लीकेज और वान वे तूट गया या मैगनेट कोई रिप्लेश्मेंट और मैगनेट की तूट गया तो आपको मैगनेट साइट ओपन करना होगा सो मैगनेट कवर फर्स्ट ओपेन करते हैं उसके लिए मैगनेट कवर का 9 पीस 8 mm बोल्ट को 8 mm Tee Spanner के हिल्प से लूज करे और बोल्ट को बाहर निकाले उसके बाद मैगनेट कवर का साइट पे प्लास्टिक मैलेट से थोड़ा थोड़ा प्रेस करे और बोल्ट हैंड से मैगनेट कवर को होल्ट करे और बाहर निकाले मैगनेट कवर पे इंस्टल कोईल एसेंबली को चेक करे फिजिकली कोई डैमेज है क्या नेक्स्ट रिडक्शन गियर सब्ट को हैंड से होल्ट करे और बाहर निकाले उसके बाद खोलर ब्रूस को निकाले अब reduction gear को hand से hold करे और बाहर निकाले Next, Magnet Rotter Holder Tools के help से Magnet Rotter को hold करे और Magnet Subt का 17mm nut को 17mm socket के help से loose करे और nut को बाहर निकाले और nut का पीछे वसर को भी बाहर निकाले अब Magnet Holder Tools को बाहर निकाले उसके बाद magnet remover tools को install करे और magnet rotor को बाहर निकाले वान हुए where king का condition चेक करे और starta drive gear को बाहर निकाले और condition चेक करे next camjan को hand से hold करे और बाहर निकाले आफ इंलेट साइट केमजेंड पेट को ऊपेंड करें उसके लिए सिटिंग प्लेट का वान पीस 8 mm बोल्ट को ऊपेंड करें बोल्स और प्लेट को बाहर निकाले, नेक्स्ट केमजेंड पेट का निकाले, और पैट का कईदुशन चेक इसल 거지 नेक्स्ट गियार पोजिशन सेंसर को उपन करें उसके लिए वान पीस 8 mm बोल्ट को 8 mm T-Spanner के हिल्प से उपन करें और बाहर निकालें उसके बाद स्मॉल फ्लैट हेट स्क्यू डाइबर से सेंसर का साइट पे थोड़ा थोड़ा प्रेस करें और सेंसर को भी निकालें अब स्विश कॉंटेक्ट को बाहर निकाले और स्विश कॉंटेक्ट स्प्रिंग को भी निकाले नेक्स्ट क्लाश साइट उपन करते हैं वर्ट क्लाश साइट उपन कब और क्या-क्या प्रॉब्लेम होने से उपन करना है उसके बारे में जान ले अगर बाइक लो पीकप और इंजिन आरपीम जादा है बट बाइग उस आरपीम के हिसाब से रिमूफ नहीं होता है और क्लाच प्लेट फिक्षान प्लेट ओन आउड हो गया और क्लाच करते टाइम बाइग जरड की मुवमेंट होता है और अगर बाइक गिवर सब्ट हाड है इस टाइप प्रॉब्लेम होने से क्लाच ओवर हॉल करना होगा क्लाच साइट ओपिन करने के लिए फर्स्ट कूलेंड प्रम्प कवर को ओपिन करे उसके लिए कवर का 3-Piece 8mm बोर्ज को 8mm T-Spanner के हिल्प से ओपिन करे और क्लाच कवर को बाहर निकाले आप ओएल लिविल गज को कंबिनेशन प्लेयर के हिल्प से ओपिन करें और बाहर निकाले आप क्लाच कवर का 9-Piece 8mm बोल्ट को फर्स्ट लूस करें उसके बाद 9-Piece बोल्ट को बाहर निकाले यह है कुलेंडरेंट ट्यूब उसको भी निकाले उसके बाद क्लाच कवर का साइट पे प्लास्टिक मालेट से थोड़ा थोड़ा प्रेस करे और बोथ हैंड से क्लाच कवर को होल्ट करे और बाहर निकाले आप बाड़ी है इंजिन ओयल पांप को ओपेन करने की बट उसके लिए पांप का 3-piece 10 mm बोल्स को ओपेन करे और बोल्स को बाहर निकाले उसके बाद ओयल पांप को हैंड से होल्ट करे और बाहर निकाले नेक्स्ट आपको क्लास रिलीस प्लेट को खोलना है खोलने के लिए ए 4-piece 10 mm बोल्स को 10 mm 30 पैनर के हिल्प से ओपेन करे बट रिलीस प्लेट नाथ खोलने के टाइम क्रिस्क्रोस एंगेल पे ओपेन करे नहीं तो रिलीस प्लेट तूट जाएगा 4-piece बोल्स को बाहर निकाले और रिलीस प्लेट को भी बाहर निकाले रिलीस प्लेट बीरिंग को कंडिशन चेक करें आप 4-piece क्लाश स्प्रिंग को हैंड से होल्ट करके बाहर निकाल देना चाहिए नेक्स्ट आपको क्लाच अश्यम्वली को निकालना है उसके लिए first class pressure disc को hold करना है So first ए 4-piece 8 mm bolts को install करें और इस special tools को इस position पे hold करें Next एक class nut tools इस tools के help से class nut को lose करना है आप इस special को बाहर निकाले Next class nut को hand से खुमाना है फर्स्ट नाट को निकाले उसके बाद नाट का पीछे स्प्रिंग वासर को निकाले अब आपको इस बोध पोजिशन पे हैंड से होल्ट करे और क्लाच एसेंबली को बाहर निकाले नेक्स्ट क्लाच हाउसिंग के उपर का ये वासर को बाहर निकाले उसके बाद हाउसिंग को हैंड से होल्ट करे और बाहर निकाले बट हाउसिंग का फ्री प्ले चेक करे अगर ज्यादा प्ले है तो हाउसिंग को रिप्लेस्मेंट करे अब क्लाज हाउसिंग ब्रूस को निकाले और ब्रूस के पीछे ये वासर को भी निकाले नेक्स्ट ग्रियर प्राइमरी डाइब गियर को ओपन करें उसके लिए ये नाट को इस टूल्स के हेल्प से लूस करें उसके बाद नाट को बाहर निकाले और ये वासर को भी बाहर निकाले नेक्स्ट गियर प्राइमरी डाइब को हैंड से होल्ड करें और बाहर निकाले नेक्स्ट वाटरप की को साबधानी से होल्ड करें और बाहर निकाले और ये वासर को हैंड से होल्ड करें और बाहर निकाले next stopper gear shift को open करें उसके लिए 10 mm T spanner के help से stopper gear shift का bolts को open करें और बाहर निकाले next gear sub stopper को hand से hold करें और बाहर निकाले ए देखिए वासा stopper का पीछे रहता है इसको भी निकाले और last एक gear stopper spring है next gear shift shaft का end पे एक hand से थोड़ा सा डाउन करें और एक hand से shaft body को hold करें और इस तरह बाहर निकाले next index star का 10 mm bolts को 10 mm T spanner के help से lose करें बात bolts को बाहर निकाले अब index star pin guide plate को बाहर निकालें उसके बाद index star को hand से hold करें और बाहर निकालें अब बारी है बोद cankres को अलग करना है उसके लिए first class side का 4 piece 10 mm bolts को 10 mm T spanner के help से open करें और bolts को बाहर निकालें next magnet side से total 9 piece 8 mm bolts को open करें उसके बाद bolts को बाहर निकालें next right side crankcase के उपर plastic mallet से थोड़ा थोड़ा प्रेस करें उसके बाद बोद हैंड से crankcase को hold करें और बाहर निकालें next shift box shaft को hand से hold करें और बाहर निकाले आप gear shift cam को भी बाहर निकाले next 3 piece fork को निकाले आप drive shaft और counter shaft both shaft को hand से hold करें और बाहर निकाले और सबसे लास्ट ए जो खोलना है उसके लिए first crank shaft को थोड़ा सा साइट करें और बैलेंसर सब को बाहर निकाले उसके बाद crank shaft को भी बाहर निकाले और crank shaft को चेक करें इंजिन डिसमेंटल वीडियो इपर end करते हैं वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताए अच्छा लगे तो like share और subscribe भी कर देना तो फिलाल के लिए बाई बाई फ्रेंड्स फेर मिलेंगे इंजिन डिबल का वीडियो के साथ